Hello दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel the job portal and online seva में, जहां मिलता है आपको ऑनलाइन solution. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Madhya Pradesh public service commission MPPSC की तरफ से न्यू रिक्रूटमेंट निकाली गई है, जो कि कंप्यूटर प्रोग्रामर की है और इसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपके पास होना चाहिए, स्टार्टिंग डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है, कैसे आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं और कितनी सैलरी आपको दी जाएगी अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है, क्या योग्यता आपके पास होना चाहिए, सारी जानकारी आज के इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। आप बस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए, कहीं भी वीडियो को स्किप मत कीजिए, क्योंकि आप वीडियो को स्किप कर देते हो फिर कमेंट करते हैं कि सर हम अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो यहाँ पर मैं आपको सारी जानकारी बताता हूँ जिसमें कौन एलिजिबल है कौन एलिजिबल नहीं है, ठीक है। तो आप पूरा वीडियो देखें, उसके बाद ही कमेंट करें अगर आपको कुछ डाउट रहता है तो, ठीक है। तो आप वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर आप नए चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाए, क्योंकि हम ऐसे ही नए नए वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं Madhya Pradesh public service commission MPPSC की तरफ से जो न्यू रिक्रूटमेंट निकाली गई है वो है recruitment advertise advertisement for computer program 2021, advertise number zero नौ दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। तो यहाँ से आप इसका एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपको डाउनलोड करना है तो, और वैसे मैं आपको सारी जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इसका जो है एडवर्टाइजमेंट बता देता हूँ। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग कंप्यूटर प्रोग्रामर की यहाँ पर जो है रिक्रूटमेंट निकाली गई है। ऑनलाइन आवेदन करने की जो लास्ट डेट है वो तेईस एक दो हज़ार बाईस है, तो ठीक है। तो तेईस जनवरी तक आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और इसका एडवर्टाइज नंबर है जीरो नौ दो हज़ार इक्कीस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी जानकारी दी गई है। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा मध्य प्रदेश गृह निर्माण और अधोसंरचना विकास मंडल मध्य प्रदेश शासन हेतु कंप्यूटर प्रोग्रामर के लिए यहाँ पर कुल दो पद है, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर दो पोस्ट निकली है की पूर्ति हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। इन पदों के लिए शैक्षणिक अर्हता निम्नानुसार। तो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपके पास होना चाहिए, क्या एजुकेशन आपके पास होना चाहिए, हम इसके यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सूचना प्रौद्योगिकी मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर विज्ञान मतलब कंप्यूटर science में आपका जो है प्रथम श्रेणी में फर्स्ट क्लास का आपके पास इंजीनियरिंग डिग्री होना चाहिए, या फिर अगर आपके पास IT या फिर कंप्यूटर science में इंजीनियरिंग डिग्री नहीं है और आपके पास अगर मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन है प्रथम श्रेणी से तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो टाइप की जो है आपके पास होना चाहिए, एक IT और या फिर सीएससी में इंजीनियरिंग और या फिर आपके पास एमसीए होना चाहिए, ठीक है। और इसके साथ में आपका रोजगार पंजीयन होना चाहिए। तो जो अभ्यर्थी अप्लाई करना चाहता है उसका मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है। कैसे करना है इसका रोजगार पंजीयन, इसकी वीडियो आपको आई बटन पर मिल जाएगी। वहाँ पर मैंने आपको बताया है कि कैसे आप अपने मोबाइल से भी रोजगार पंजीयन घर बैठे कर सकते हैं। आप वीडियो ज़रूर से देखें, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको, पाँच मिनट में आप आपका रोजगार पंजीयन कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं आवेदन पत्र केवल ऑनलाइन स्वीकार किए जाएंगे। आवेदन पत्र दिनांक चौबीस बारह दो हज़ार इक्कीस मतलब चौबीस दिसंबर से दोपहर बारह बजे से स्टार्ट होंगे और तेईस जनवरी इसकी लास्ट डेट है। तेईस जनवरी को रात्रि बारह बजे तक आप फॉर्म भर पाएंगे MPPSC की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहीं से फॉर्म भरे जाएंगे। इसका वीडियो मैं आपको अलग से बना कर दे दूंगा कैसे आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर आप कुछ त्रुटि करते हैं फॉर्म भरने में तो त्रुटि सुधार हेतु आपको पचास रुपये अलग से देना होगा अगर आप कुछ मिस्टेक कर देते हैं इसमें तो, ठीक है। ठीक है, अब यहाँ पर मैं आपको और भी सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर बता देता हूँ। विज्ञापन के संदर्भ में आवश्यक सूचनाएं, परीक्षा का परिणाम केवल आयोग की वेबसाइट पर और रोजगार और निर्माण समाचार पत्र में प्रकाशित किया जाएगा। साथ ही अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र भरते समय दिए गए ईमेल एड्रेस या मोबाइल नंबर पर आपको ईमेल या एसएमएस अलर्ट किया जाएगा, ठीक है। तो आप जो अपना ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर डालें वो बिल्कुल सही सही फिलअप करें, अदरवाइज़ आपके पास मैसेज नहीं आएगा अगर आप, आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो। अब आयोग द्वारा अभ्यर्थी को यहाँ पर देखिए क्या क्या और आपके पास जो है डॉक्यूमेंट्स और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए। तो आयोग द्वारा अभ्यर्थियों के शैक्षणिक अर्हता, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवासी प्रमाण पत्र एवं अन्य समस्त दस्तावेजों को संधारित नहीं किया जाता है। साक्षात्कार के समय अभ्यर्थी द्वारा प्रस्तुत स्वप्रमाणित दस्तावेजों का मूल दस्तावेजों से मात्र मिलान का कार्य आयोग द्वारा किया जाएगा। और अंतिम चयन परीक्षा में चयनित अभ्यर्थियों एवं प्रतीक्षा सूची में नामांकित अभ्यर्थियों के दस्तावेजों को चयन सूची अनुसार विभागों को प्रेषित किया जा कर दिया जाता है, ठीक है। चलिए हम यहाँ पर अब वैकेंसी की बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं यहाँ पर कि भारत के नागरिकों तथा भारत के संविधान के तहत मान्य अन्य श्रेणियों के आवेदकों से मध्य प्रदेश गृह निर्माण अधोसंरचना विकास मंडल मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत निम्न पदों हेतु आवेदन पत्र जो है आमंत्रित किए गए हैं। पद का नाम है कंप्यूटर प्रोग्राम प्रोग्रामर और यहाँ पर एक वैकेंसी अनरिजर्व के लिए और जो एक वैकेंसी वो ओबीसी के लिए, टोटल दो पद हैं यहाँ पर, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ दो पोस्ट यहाँ पर निकली, एक अनरिजर्व के लिए मतलब जनरल कैटेगरी वालों के लिए और एक अन्य पिछड़ा वर्ग वालों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विभाग का नाम मध्य प्रदेश गृह निर्माण मंडल, श्रेणी आपकी राजपत्रित द्वितीय श्रेणी रहेगी और पद की स्थिति यहाँ पर स्थायी है, परमानेंट जॉब है। वेतनमान की हम बात करें तो नौ हज़ार तीन सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये प्लस चार हज़ार दो सौ ग्रेड पे आपको यहाँ पर पर मंथ की जो है सैलरी मिलने वाली। कर्तव्य मतलब क्या काम रहेगा तो मंडल के आवश्यकता अनुसार सॉफ्टवेयर को डेवलप करना है और पद का नाम कंप्यूटर प्रोग्रामर है। और शैक्षणिक अर्हता के जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, I T या सी एस ई मतलब कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग या फिर एम सी आपके पास होना चाहिए। उसके साथ में आपका जो है रोजगार पंजीयन भी होना चाहिए। डेट एज की हम यहाँ पर बात कर लें तो इक्कीस वर्ष से लेकर चालीस वर्ष की यहाँ पर जो है एज मांगी गई है, मतलब मिनिमम इक्कीस और मैक्सिमम चालीस, ठीक है। और एक एक दो हज़ार बाईस के हिसाब से यहाँ पर एज की आपकी कैलकुलेशन होगी। तो यहाँ पर आप अब मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि कितनी फ़ीस आपकी यहाँ पर लगेगी। अगर आप इस फॉर्म को जो है अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको फ़ीस भी लगने वाली है ऑब्वियसली, ठीक है। और आयु सीमा में आपको छूट जो है मतलब आयु सीमा में age relaxation as a category wise दिया जाएगा, जो भी मध्य प्रदेश शासन के नियम है उन नियम नियम अनुसार, ठीक है।
अब बस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। ऑनलाइन आवेदन पत्र करने के संबंध में यहाँ पर दिशा निर्देश दिए गए। तो कंप्यूटर प्रोग्राम के पद हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र करने के संदर्भ में आवश्यक आदेश निम्नानुसार है। सबसे पहले तो आपको MPPSC की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहीं पर जाना है। अभ्यर्थी अपने घर पर या इंटरनेट कैफे के माध्यम से ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, शुल्क का भुगतान कर सकते हैं। अभ्यर्थी फॉर्म भरने के पूर्व पंजीकरण के लिए उम्मीदवारों के पास एक वैध ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर होना चाहिए और फॉर्म भरने के पूर्व अपने नवीनतम फोटोग्राफ की पासपोर्ट साइज तथा हस्ताक्षर की स्कैन फाइल तैयार करके रख लें, क्योंकि वो आपको अपलोड करनी होगी, ठीक है। और सभी उम्मीदवारों को नवीन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और हस्ताक्षर की छवि को अपलोड करना आवश्यक है। इस हेतु फोटोग्राफ का जो आकार है वो बीस के बी और हस्ताक्षर मतलब साइन का जो आकार है वो दस के बी होना चाहिए। आवेदन पत्र सबमिट करने के बाद खुलने वाले पॉपअप विंडो में आवेदक को उसके द्वारा आवेदन पत्र में उल्लिखित आधारभूत संरचना अर्थात नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्मतिथि, उसकी श्रेणी, कैटेगरी, ठीक है, जेंडर आदि की जानकारी दी जाएगी, जिसमें त्रुटि परिलक्षित होने पर अभ्यर्थी कैंसिल बटन दबाकर पुनः फॉर्म वापस जाकर अपेक्षित सुधार कर सकेंगे। लेकिन अगर आपने एक बार पे कर दिया, एक बार सबमिट कर दिया, तो फिर आपको वापस त्रुटि सुधार करने का पचास रुपये अलग से देना होगा, ठीक है। फिर आपको प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करना है और पेमेंट कर देना है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि फ़ीस कितनी लगने वाली है। तो परीक्षा तथा आवेदन शुल्क की हम बात करें तो मध्य प्रदेश के मूल निवासी, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे ढाई सौ रुपये का चार्ज है। तो यहाँ पर जो वैकेंसी निकली एस सी एस टी वालों का तो है ही नहीं, आ, सिर्फ ओबीसी वालों और जनरल वालों के लिए। तो यहाँ पे ओबीसी का जो चार्ज है वो टू फिफ्टी का है और जनरल वालों के लिए फाइव हंड्रेड का यहाँ पर चार्ज है। इसके अलावा पैंतीस रुपये जी एस टी अलग से लिया जाएगा, ठीक है। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से तो पाँच सौ पैंतीस और अगर आप ओबीसी कैटेगरी से है तो दो सौ पिचासी का यहाँ पर आपका चार्ज लगने वाला है, ठीक है। तो आपको फीस का भी ध्यान रखना है, लास्ट डेट का विशेष तौर पर ध्यान रखना है। लास्ट डेट के पहले आपको जो है अप्लाई करना है। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम ऐसे ही नए नए वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। और जब इसकी लिंक ओपन हो जाएगी तो मैं इसका एक वीडियो अलग से बना कर दूंगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। मिलता है आपसे फिर एक नए वीडियो।